आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the given question is an object of 5 kg. Object का मास बता दिया गया यहाँ पे कितना है ये 5 kg is placed on a rough surface. कैसे सरफेस पे रखा गया ये? रफ सरफेस पे रखा गया है। हुज म्यू काइनेटिक। हमारे पास फ्रिक्शन दो तरह का होता है, एक काइनेटिक फ्रिक्शन होता है, एक स्टैटिक फ्रिक्शन होता है। अभी उसकी बात कर लेंगे अपन क्वेश्चन में, ठीक है। तो म्यू काइनेटिक की वैल्यू क्या दे रखी है 0.3 और म्यू स्टैटिक की वैल्यू क्या दे रखी है 0.4। तो हमें बताना है what is the minimum force required. Minimum force बताना है required to start movement in the 5 kg body, ठीक है। तो हमें क्या बोला गया कि हमारे पास लेट सपोज एक कोई 5 केजी की बॉडी है, ठीक है। मैं मान लेता हूँ हमारे पास कुछ ऐसे करके एक बॉडी है 5 केजी की, राइट। या एक सेकेंड थोड़ा डायग्राम सही से बना लेते हैं अपन, ठीक है, with the help of other pen. हमारे पास एक 5 केजी की बॉडी है, ठीक है, और जिसके बारे में टोटल बात किया गया है, तो उसको किसी ग्राउंड या रफ हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रख दिया गया है, ठीक है। ये लेट सपोज ये हमारे पास कोई बॉडी है 5 केजी की और इसको किसी रफ हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रख दिया गया है, ठीक है। तो देख लेते हैं इस पे, लेट सपोज ये 5 केजी का बॉडी है ऐसे करके, है ना, और इसको एक ऐसे रफ सरफेस पे रख दिया गया, राइट। और यहाँ पे क्या बता दिया गया, दो बातें बता दी गई, क्या क्या, कि म्यू जो है, म्यू के काइनेटिक जो फ्रिक्शन का कोफिशिएंट होता है उसकी वैल्यू क्या दी गई है 0.3। सिमिलरली जो अपने पास म्यू स्टैटिक है, है ना, म्यू स्टैटिक की वैल्यू क्या दी गई है 0.4। ये अपने पास गिवन डाटा है यहाँ पे, ठीक है। अब फर्दर हमें बात करना है कि इस ब्लॉक को कितना मिनिमम फोर्स लगाएंगे, ठीक है, कितना मिनिमम फोर्स लगाएंगे जो कि ये बॉडी मूव करने लगेगी, ठीक है। तो मैंने एज्यूम कर लिया कि यहाँ पे कुछ मिनिमम फोर्स की बात कर रहे हैं तो एफ मान लेते हैं, ठीक है। लेट सपोज कोई फोर्स यहाँ पे एफ लग के आ रहा होगा, ठीक है। अपन यहाँ पे मान लेते हैं कि कोई फोर्स एफ लगाया अपन ने, ठीक है ना। Let let us assume let us assume F is the minimum force, F is the minimum force, okay, F minimum force है हमारे पास। अब देखना है हमें कि मिनिमम फोर्स की वैल्यू क्या आ रही होगी। तो हमें सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि जब हम इस ब्लॉक को मूव करा रहे होंगे, सबसे पहले जब भी हम इस ब्लॉक को चलाने की कोशिश करेंगे, ठीक है, तो जब ब्लॉक रुका हुआ रहता है तो हमारे पास म्यू स्टैटिक लग रहा होता है। जब ब्लॉक रुका हुआ रहता है तो हमारे पास म्यू स्टैटिक लग रहा होता है, और जब ब्लॉक चल रहा होता है तो हमारे पास म्यू काइनेटिक लग रहा होता है, क्योंकि उस समय जो फ्रिक्शन होता है वो डायनेमिक होता है, ठीक है। जब ब्लॉक चल रहा होता है तो उस समय जो फ्रिक्शन एक्ट, एक्ट कर रहा होता है वो डायनेमिक होता है, और जब ब्लॉक रुका हुआ होता है उस समय जो फ्रिक्शन काम कर रहा होता है वो स्टैटिक होता है, ठीक है। तो अभी क्या है, यहाँ पे एक स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है। जब अपन ने फोर्स लगाया ना तो यहाँ पे क्या हुआ, एक स्टैटिक फ्रिक्शन एक्टिव हो गया। अपने पास क्या हुआ, एक स्टैटिक फ्रिक्शन एक्टिव हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, ये स्टैटिक फ्रिक्शन इसको रोकेगा ब्लॉक को आगे जाने से, ठीक है। अब यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन की बात चलेगी। यहाँ पे कैसा फ्रिक्शन लग रहा होगा, एफ एस मैं बोल रहा हूँ, एस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि स्टैटिक को मैंने यहाँ पे एस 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 से डिनोट किया, एफ एस से। तो एफ एस को मैंने क्या बोला यहाँ पे, स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। तो इनिशियली हमें देखना पड़ेगा ब्लॉक रुका हुआ है या चल रहा है। ब्लॉक अपना रुका हुआ है तो सिंपल सी बात है, स्टैटिक स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा, ठीक है, स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा अपने पास, है ना। तो अपन को मिनिमम कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, अपन को मिनिमम स्टैटिक फ्रिक्शन के जितना फोर्स लगाना पड़ेगा ताकि ये ब्लॉक अपने पास चल पाए। स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स, ओके, ठीक है, इसको लिख लेते हैं। ये हो गया अपने पास में। अब अपन चेक कर लेंगे स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू क्या है अपने पास। म्यू एस दे रखा है हमें 0.4 और हमें पता है कि जो अपने पास फ्रिक्शन एफ एस होती है वो हो जाएगी म्यू एस, ठीक है, म्यू स्टैटिक वाला मल्टीप्लाइड बाय एम जी, ये कितना वेट लगा रहा है या कितना नॉर्मल लगा रहा है। नॉर्मली हम जी की वैल्यू टेन लेते हैं, ठीक है, तो फाइव इंटू टेन हो गई और म्यू एस की वैल्यू अपन को कितने दे रखी है, zero point four into five into का टेन। तो ये अपने पास जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये निकल करके आ रहा होगा ट्वेंटी न्यूटन, ठीक है। तो इसका मतलब अपोजिंग फोर्स कितना का है यहाँ पे, अपोजिंग फोर्स यहाँ पे लिखेंगे क्या, अपोजिंग फोर्स अपने पास कितना का है ये देखेंगे। तो अपोजिंग फोर्स अपने के पास कितना का आ गया, ट्वेंटी न्यूटन का आ गया, राइट। सो हमें मिनिमम कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, मिनिमम फोर्स को अपन ने क्या माना था, एफ, तो एफ किसके बराबर होना चाहिए, ट्वेंटी न्यूटन के बराबर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जब ये बॉडी चल रही होगी तब इस पर काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा होगा, तो उस समय म्यू का यूज करेंगे। बट हमें तो यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन में बोला है कि स्टार्ट कराना है मूवमेंट, तो स्टार्ट कराने के लिए हमारे पास मिनिमम फोर्स पूछा था, तो that will be equal to twenty newton.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।